सरंडा साथ सो पारियों का घना जंगल है जहां वो बुन्डा अधिवासी अधिक्तर निवास करते हैं 248 करोन का सरंडा एकसंद पलान के तहर 2012 में सरंडा वासियों को इंदरा अवास योजना से जोड़ा गया था बैंक हता के माध्यम से अवास निर्मान हेतु पहला किस्त 24,000 रुपया का भुक्तान किया गया है 24,000 से दिवाल खड़ा करने तक था उसके बाद 24,500 रुपया छपपर अधि लगाने के लिए मिलना था जो दूसरा किस्त के रूप में अभी तक दिवाल खड़ा करने के तीन साल बाद भी बुक्तान नहीं क्या गया है अबिए को तो प्सके बाद भी तक दो रुपया है है अए अटाय कहते हैं ? आपाय को पना अए ऐगा किए रागा कि अज एंग सेख्वें इना लागा एंग में आप अगधा रह जाले कि एंग को कि अए इना सब्सक्रिकर एंग इना फिर्पॉक वार्फ एंग मुझी पादो एंग सेख्व भादा क्मार्या ऑ्ल दूसरा किस्त ना मिलनी के कारण स्रांडा के लाभुकू को कापी दिकतों का सामना करना पड़ा कोई मावेशी बेच कर कोई रिण लेकर तो कोई बैंक खाता बंधक में रखकर के छपर अधी लगाया है वही जो इन चीजों में शक्षम नहीं थे उसका घर का निर्मान अभी तक अधूरा है छपर अधी नहीं लगाया है अधा आप सभी धर्सक भाईयों भुद्धी जीवियों अमंग समाज सेवियों से मेरा विनम्र अपील है कि जिल्ला उपायुक सिरी संतनुकुमार अग्राहरी का मोबाईल नबर 9470 5176 77 पर कॉल करके दबाओ दे ताकि सरांड़ाबासी के लाबुकूं को जाल से जाल दूसरा की इस्तमिल सके मैं कामल पूर्ती पस्टिम सिम्म जारकंड से इंडिया अनहट के लिए